दोस्तो आज के वीडियो में हम compare करने वाले हैं Qualcomm Snapdragon 662 प्रोसेसर को Mediatek Helio G85 प्रोसेसर के साथ में G85 जो प्रोसेसर है अभी की तारीक में बहुत popular प्रोसेसर है भाई Redmi Note 9 के अंदर हमको देखने के लिए मिला Narzo 20 के अंदर हमको देखने को मिला और gaming का प्रोसेसर है बजट में अच्छी gaming की performance देता है दूसरी तरफ रखा है यहाँ पर Qualcomm Snapdragon 662 प्रोसेसर जो कि कल हमको देखने के लिए मिलने वाला है या आज ही हमको देखने के लिए मिलने वाला है Realme 7i के अंदर आज की वीडियो में करते है इनी दोनों प्रोसेसर को कंपयर और देखे भाइ दोनों में से कौन सा प्रोसेसर बेटर है फड़ावर से comparison को start करते ह। लेकिन comparison को start करने के पहले life target set करते हैं light target अपन रखते हैं 200 likes का I hope आप complete कर दोगे फड़ा बट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मेरा नाम है यश और प्रोटेक विलेज चैनल में आपका स्वागत है स्टार्ट करते हैं लाँच डेट से, Mediatek Helio G85 लाँच हुआ है 30 अपरेल 2020 को स्नाप ड्रेगन 662 लाँच हुआ है 21 जनवरी 2020 को, तो लाँच डेट के हिसाब से Mediatek Helio G85 लेटेस्ट प्रोसेसर है CPU और CPU Clock Speed के अगर बात करें, दोनों प्रोसेसर के साथ में हमको Dual Cluster Architecture देखने के लिए मिलता है Mediatek Helio G85 में हमको 2 प्लस 6 की Big Little Approach देखने के लिए मिलती है दो कोर मिलते हैं Performance वाले टास्क के लिए, जहाँपर मिलता है Arm Cortex A75 CPU Clock Speed मिलती है 2.0 GHz की, और 6 कोर मिलते है Efficiency वाले टास्क के लिए जहाँपर मिलता है Arm Cortex A55 CPU, Clock Speed यहाँपर मिलती है 1.8 GHz की Snapdragon 662 की अगर बात करें तो यहाँपर हमको 4 प्लस 4 की Big Little Approach मिलती है 4 कोर मिलते हैं Performance वाले टास्क के लिए, जहाँपर मिलता है हमको Cryo 260 Gold CPU जो की Based है Arm Cortex A73 के उपर Clock Speed मिलती है 2.0 GHz की और 4 कोर मिलते हैं हमको Efficiency वाले टास्क के लिए, जहाँपर मिलता है Cryo 260 Silver CPU जो की Based है Arm Cortex A53 के उपर Clock Speed मिलती है 1.8 GHz की Overall अगर देखा जाए तो दोनों में अगर आप देखो तो Clock Speed तो आपको एक जैसी मिल रही है 2.0 और 1.8 की लेकिन G85 में आपको A75 वाले कोर्स मिलते हैं जो की Latest कोर्स है Performance आपको थोड़ी सी बेटर देते हैं लेकिन इधर 662 में आपको 4 कोर मिलते हैं A73 वाले G85 में आपको 2 A75 वाले मिलते हैं लेकिन फिर भी Performance की अगर बात करेंगे तो Mediatic Helio G85 से आपको CPU के मामले में बेटर पर्फॉर्मेंस मिलेगी CPU fabrication process की अगर बात करें Mediatic Helio G85 बना है 12 nanometer की fabrication process पर Snapdragon 662 बना है 11 nanometer की fabrication process पर और ये चीज़ आपको पता है भाई कि fabrication process जितनी कम होती है प्रोसेसर उतना बेटर पर्फॉर्म करता है उतना ही कम हीट होता है और energy efficiency उतनी ही ज्यादा देखनी के लिए मिलती है यहाँ पर CPU fabrication process के मामले में Snapdragon 662 बैटर प्रोसेसर है CPU, Architecture and Cores की अगर बात करें तो दोनों ही प्रोसेसर 64-bit के octa-core प्रोसेसर है यानि की दोनों प्रोसेसर में task distribution के लिए और multitasking के लिए 8-hard core मिलते हैं GPU यानि Graphic Processing Unit की अगर बात करें, Mediatic Helio G85 के साथ में मिलता है Arm Mali G52-2E-MC2 GPU, यह वाला जो GPU है 12 nanometer पर बना हुआ GPU है, 1000 MHz पर इसको clock किया गया है, G85 के साथ में dual core GPU है, 2 core यहाँ पर आपको देखने को मिलते है Snapdragon 662 की अगर बात करें तो यहाँ पर मिलता है Qualcomm Adreno 610 GPU, यह वाला जो GPU है 11 nanometer पर बना हुआ GPU है, हलाकि इसको clock कितने पर किया गया है, यह चीज मेंशन नहीं करी गई है performance की अगर बात करते हैं, तो थोड़ इसी better performance आपको मिलेगी G85 के GPU के साथ में, क्योंकि जो armally G52 है, उसका score अगर अपन देखें तो 81.7 point के असपास आता है, वही पर Adreno 610 का score आता है 80.6 point के असपास, तो लगबग 1.1 point का difference आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि बहुत difference से आपको G85 में better performance मिलेगी, तो GPU के मामले में Mediatic Helio G85 थोड़ा सा better processor रहेगा, RAM support की अगर बात करें, दोनों processor के साथ में हमको dual channel LPDDR 4X RAM का support मिलता है, दोनों ही processor के साथ में 8 GB तक की RAM हमको देखने के लिए मिल सकती है, Mediatic Helio G85 के साथ में आपको RAM frequency मिलती है 1800 MHz की, Snapdragon 662 के ज्यादा RAM frequency है, जो कि RAM support के मामले में Snapdragon 662 को एक better processor बनाती है, storage support के अगर बात करें, Mediatic Helio G85 के साथ में हमको केवल और केवल EMMC 5.1 वाली storage का support मिलता है, Snapdragon 662 के साथ में आपको EMMC 5.1 और UFS 2.1 दोनों type की storage का support मिलता है, तो storage support के मामले में Snapdragon 662 थोड़ा सा better processor है, camera support के अगर बा और 48MP तक का आपको single camera setup देखने के लिए मिल सकता है, Snapdragon 662 की अगर बात करें तो 16MP 16MP का dual camera setup और 25MP तक का अगर single camera यूज किया जाता है, तो यहाँ पर आपको MFNR और ZSL दोनों का support मिलता है, maximum camera size यहाँ पर आपको मिलता है 192MP का, तो camera support के मामले में Snapdragon 662 better processor है, video capture resolution की अगर बात क Snapdragon 662 better processor है, display support की अगर बात करें तो दोनों processor के साथ में हमको full HD plus display का support मिलता है, G85 के साथ में 1080 by 25 20 pixels का resolution मिलता है, 662 के साथ में आपको 1080 by 22 20 pixels का resolution मिलता है, display support के मामले में दोनों processor एक जैसे है, LTE modem की अगर बात करें, Mediatic Helio G85 के साथ में मिलता है integrated 4G LTE modem, जहाँ पर download की speed मिलत की अपलीं के लिए 500 Mbps की, uplink के लिए मिलता है cat 13 modem, snapdragon 662 के साथ में आपको Qualcomm Snapdragon X1 1 LTE modem देखने के लिए मिलता है, जहाँ पर downlink के लिए cat 13 modem दिया गया है, download speed मिलती है 390 Mbps की, uplink के लिए यहाँ पर cat 13 modem दिया गया है, upload speed मिलती है आपको 1500 Mbps की, तो LTE modem के मामले में Snapdragon 66 662 better processor है, क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़ी सी better download speed मिलती है, N2D scores की अगर बात करें, Mediatek Helio G85 को मिले है लगबग 25,946 point, snapdragon 662 को मिले है 1,41,000 point के असपस, तो यहाँ पर लगबग 60,000 point का आपको बड़ा difference देखने के लिए मिलता है, और N2D के हिसाब से G85 कहीं ज्यादा better processor ह लास्ट में बात करते हैं, Geekbench score की, G85 को सिंगल score में मिले है 338 point, 662 को मिले है 313 point, Multicore की बात करते हैं, 1251 point मिले है G85 को, और 1370 point मिले है 662 processor को, Geekbench के हिसाब से G85 थोड़ा सा better processor है तो भाई यह था comparison Qualcomm Snapdragon 662 processor का Mediatic Helio G85 processor के साथ में, CPU से गर start करें, CPU आपको G85 में थोड़ा सा powerful मिलता है, A75 वाले course मिलते हैं, हाले कि clock speed दोनों में आपको same मिलती है, लेकिन A75 वाले course है भाई, latest course है, obviously performance आपको better देंगे, CPU के मामले में G85 बेटर है, GPU के मामले में भी G85 बेटर साथी में gaming के और features आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, तो gaming के performance better हो जाती है, G85 में आपको GPU से better performance मिलेगी, fabrication process 662 की बेटर है, 11 nanometer पर बना हुआ है, और भाई बात करें modem की, तो download speed भी आपको थोड़ी सी ज्यादा better मिलती है, Snapdragon 662 processor के साथ में, लेकिन overall इस battle के अगर ultimate winner की बात कर तो मेरे हिसाब से इस battle का जो ultimate winner निकल के आता है, वो आता है Mediatek Helio G85 processor, आप में को comment करके बताना भाई कि आपके हिसाब से दोनों में से कौन सा processor better है, comment करके में को जरूर से बता देना, वीडियो को अच्छा लगाए तो वीडियो को like करना, अपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को सब्सक्राइब नहीं गया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबादेना, और वाला option सेलेक्ट कर लेना, ताकि मेरे वीडियो को notification पहुंचे आपको तुरंट से, मैं मिलूँगा आपसे एकला वीडियो में तब तक के लिए, बाबाई